एग्ज़ाम इतनी जल्दी कराना प्रीलिम्स और फिर मेंस के लिए बच्चों को टाइम ना देना, वो भी बहुत जल्दी कराना, और मेंस के लिए चार महीने का इंतज़ार कराना रिजल्ट के लिए, और उसके बाद फिर आरोप लगने, इस तरह से आरोप गड़बड़ी पाई जाने आयोग में एक सवाल खड़ा करती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र, स्वागत है आपका target for IQ में। देखियो, आयोग ने बिल्कुल साफ इनकार कर दिया है सभी पूर्व भर्तियां निरस्त कराने से, बिल्कुल इन्होंने साफ कह दिया है यदि आ, कोई गड़बड़ है तो आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन सवाल या निशान ये खड़ा होता है कि मेंस इतनी जल्दी इन लोगों ने कराया एक महीने के अंदर अंदर, और फिर रिजल्ट अब तक चार महीने तक नहीं आया। यदि इनके पास इतनी सारी वैकेंसीज़ को लेकर मेंस कॉपी चेक करने के लिए टीचर नहीं थे तो फिर इन लोगों ने पहले ही बंदोबस्त क्यों नहीं किया था? इस तरह की तमाम भर्तियों पर सवाल या निशान यहाँ पर लग रहे हैं, ठीक है। तो अब इस पूरी वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि अब जे का मेंस का रिजल्ट कब तक आएगा और क्या अब उसकी प्रोसेस होने वाली है। आज जो ये न्यूज़पेपर की कटिंग आप लोग देख रहे हैं, पूरे न्यूज़पेपर में अब पिछले तीन चार दिन से ये पूरी खबरें फैल रही हैं, क्योंकि अंजू कटियार जो हैं उसके साथ साथ आयोग के और भी मेंबर कर्मचारी पूरी तरीके से लिप्त पाए गए हैं। यहाँ पर पीसीएस एसोसिएशन ने भी अपना मोर्चा खोल दिया है अंजू कटियार को बचाने के लिए। बाकी आयोग पर पूरे के पूरे, because जो डिफ़ॉल्टर कंपनी को टेंडर इन्होंने दे दिया था, दोबारा जो ब्लैकलिस्टेड थी उसको ऑलरेडी दे दिया था, ये भी एक सवालिया निशान खड़ा करता है। तो इस तरह से आयोग पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। दूसरा, सचिव जो हैं आयोग के जगदीश सिंह, उनका कहना है जो परीक्षाएं हो चुकी हैं वो निरस्त नहीं होंगी, ठीक है। तो ये सारी खबरें आप लोगों को मैं बता दूं कि जो पूर्व की भर्तियां हैं वो निरस्त नहीं होंगी, लेकिन बहुत सारे जो बच्चे ईमानदारी से अपने घर से, शहर से अपने दूर रह के पढ़ाई कर रहे हैं, इतना पैसा खर्च कर रहे हैं, फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स हैं, इन सब बच्चों का मोरल डाउन हो रहा है इस तरह की खबरें जब सामने आ रही हैं, ठीक है। लेकिन आयोग ने पेपर निरस्त कराने से बिल्कुल साफ मना कर दिया। रिजल्ट को लेकर कल भी दो टीजीटी के सब्जेक्ट के रिजल्ट आए हैं और जल्दी ही इसका मेंस का रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है, because high court का इन पर प्रेशर है। तो इसका जो रिजल्ट वैसे कोई निश्चित तो है नहीं कि कब तक आएगा। जिस तरह से आयोग में इस तरह का काम और इनकी कार्यशैली है उसको देखते हुए कोई अंदाज़ा या कोई आइडिया या ऐसी कोई सूचना नहीं है कि रिजल्ट कब तक आएगा। बहरहाल अभी आयोग अपनी इज्जत बचाने में लगा है, तो इसी को लेकर रिजल्ट को हो सकता है थोड़ा लेट हो जाए यूपीपीसीएस वाला, UPPCS-J वाला मेंस वाला रिजल्ट, ठीक है। इसके साथ आर ओ ए आर ओ की वैकेंसी दो हज़ार सोलह का अभी रिजल्ट उसका भी आना बाकी है, ठीक है। तो ये सारी न्यूज़पेपर में आज खबरें आई हैं तमाम, आप लोग देख सकते हैं। एपीओ की परीक्षा भी निरस्त हो चुकी है और यूपीपीसीएस मेंस की परीक्षा भी जो थी वो भी स्थगित कर दी गई है, ये भी स्थगित कर दी गई है एपीओ वाली। अभी हाल इनका कुछ नहीं पता कि कब तक ये एग्ज़ाम हो, और संभवतः पूरा साल ये अब गायब होने वाला है। बिकॉज़ सबसे बड़ी बात यह है कि जो अर्धवार्षिक कैलेंडर इन्होंने दिया था जुलाई से दिसंबर, वो कैलेंडर भी इन लोगों ने निरस्त कर दिया है, यानी वो भी अब दोबारा से दिया जाएगा। तो इसका मतलब सीधा है कि ये सारी वैकेंसी आगे जाएंगी, सारी वैकेंसी जो भी आने वाली अब कभी अपकमिंग नोटिफिकेशन थे वो सारे के सारे अब वहीं रोक दिए गए हैं। अब जब तक आयोग की जो कार्यशैली नई टेंडर मिल मिल जाएगा किसी कंपनी को, तब तक ये प्रोसेस मिलेगा और नए लोग वहाँ पर अब अपॉइंटमेंट होंगे शायद, तभी जाकर कुछ होगा। तो ये आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देनी थी। Thank you so much. Video अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, साथ में चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें।